अस्सलाम welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की न्यूज़ इंतहाई अहम है। यूके की जानिब से बरतानिया में कोरोना बहरान के बाइस बेरोज़गारी की शरह बढ़ गई है। एक रिपोर्ट में यूके की हुकूमत की जानिब से सरकारी अदाद शुमार बताए गए हैं। इसमें कहा गया है कि आलमी वबा कोरोना वायरस ने जहां बरतानी मईशत को झिंझोड़ कर रख दिया है, वहीं बुहरान के दौरान बेरोज़गारी की शरह पाँच फ़ीसद तक बढ़ गई है, जो कि 2016 के बाद सबसे बुलंद तरीन सतह है। यूके सरकारी अदाद शुमार के मुताबिक समाही के मुकाबले में सितंबर और नवंबर के दरमियान एम्प्लॉयमेंट रेट 0.6 परसेंट पॉइंट्स ज़्यादा रहा। मुलाजमत की शरह समाही में 0.4 पॉइंट्स की कमी थी। कुल पर यह तादाद गुज़श्ता फरवरी 2020 की सतह से आठ लाख अट्ठाईस हज़ार कम थी। दिसंबर में इसमें कदरे मज़ीद इजाफ़ा हुआ। ताहम ऐसा लगता है कि मुलाजमतों के हवाले से होने वाले नुकसान का असल पैमाना अभी भी बड़ी फॉलो स्कीम के बाइस पोशीदा है। मज़ीद ये कि वफाकी अदारा शुमारियत के माशी अदाद शुमार के सरबराह ने कहा है कि माहाना टैक्स के ताज़ा तरीन अदाद शुमार से पता चलता है कि गुज़श्ता फरवरी के मुकाबले में दिसंबर में तनख्वाह लेने वाले मुलाजमीन आठ लाख से भी कम थे। जैसा कि मैं पहले भी आप लोगों के साथ अपनी एक वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ, जब से यूके यूरोपियन यूनियन से अलहदा हुआ है और कोरोना वबा की वजह से तेरह लाख गैर मुल्कियों ने यूके को खैरबाद कह दिया हुआ है, तो अब यूके में जहां पर वर्कर्स की कमी है वहां पर कोरोना वबा की वजह से बेरोज़गारी में भी इजाफा देखने को मिल रहा है और इस वजह से लंदन के कुछ हिस्से सबसे ज़्यादा मुतासिर हुए, जिसके बाद शुमाल मशरकी स्कॉटलैंड फहरिस्त है। मज़ीद ये कि सर्वे में ये बात भी सामने आई है कि रोज़गार की शरह में एक बार फिर तेज़ी से कमी वाक़ हुई है। बेरोज़गारी की शरह चार साल में पहली बार पाँच फ़ीसद तक पहुंच गई है। गुज़श्ता तीन माह के दौरान बेरोज़गारी रिकॉर्ड सतह को छू रही है। तो ये मौजूदा सूरत हाल चल रही है यूके की, जिसकी वजह से यूके को इंतहाई ज़्यादा माशी बुहरान का सामना करना पड़ रहा है और इनकी इकनॉमी दिन ब दिन डाउन होती जा रही है। थी आज की यूके की इंतहाई अहम तरीन अपडेट और रिपोर्ट जो उन्होंने अदाद शुमार जारी किए हैं उस हवाले से। तो इसी तरह मिलती हूँ फिर मैं आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफ़िज़।